हाँ जी, स्वागत है आप सभी का chai aur Code में। ये वाला वीडियो थोड़ा सा शॉर्ट रहेगा, काफ़ी ज़्यादा ही शॉर्ट रहेगा। अब देखिए, ज़रूरी तो नहीं है ना हर वीडियो को एक घंटे का ही खींचा जाए सिर्फ वॉच टाइम बढ़ाने के लिए। जहाँ जितनी रिक्वायरमेंट है उतना दूंगा। कई बार तो कोर्सेज में और भी जल्दी कर देते हैं ये टॉपिक कुछ सेकंड्स में ही, बट ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में आपको अच्छे से बताता हूँ। तो देखिए, हमारे पास javascript के अंदर आपने तीन वर्ड्स काफ़ी ज़्यादा कॉन्स्टेंटली एक साथ ही सुने होंगे, Call, बाइंड, इस तरह के ये कीवर्ड्स आपने सुने होंगे। आ, और भी काफ़ी सारे कीवर्ड्स होते हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये ये दो ही हैं। बट एक्चुअली में आपने देखा होगा कि Call, बाइंड और अप्लाई ये ज़्यादातर क्या है कि एक ही साथ कवर भी कर दिए जाते हैं और एक ही साथ समझा भी दिए जाते हैं। अब कोई बुराई नहीं है एक साथ समझाने में, बट मुझे पर्सनली ये लगता है कि इनको अलग-अलग टाइम ड्यूरेशन पे समझाना चाहिए ताकि आपको समझ में आए एक्चुअली में कर क्यों रहे हैं, मीनिंग क्या है इनका। अच्छा, एक चीज़ और बता दूं, जब स्टार्टिंग में react वर्जन वन आया था, जब ज़्यादातर यूट्यूबर्स तो react के बारे में बात ही नहीं करते थे, तब react के अंदर भी बाइंड बहुत ज़्यादा यूज़ होता था। अगर आप वर्जन वन निकालोगे, जब react लॉन्च ही हुआ था तब हमें एक्सेस मिला था कुछ लोगों को, इंटरनल्स को, वहाँ पे थोड़े एक्सटर्नल्स को भी दिया था, उनमें से मैं भी एक था। तब हम बाइंड इतना ज़्यादा यूज़ करते थे, इनफैक्ट Call भी इतना यूज़ करते थे, क्योंकि लैंग्वेज का फ्रेमवर्क इतना और लाइब्रेरी इतना डिफाइंड ही नहीं थी, इतना सिंटैक्टिक शुगर था ही नहीं उसके अंदर। तो Call और बाइंड हर जगह यूज़ करते थे कि कुछ भी करना है Call लगाना है, कुछ भी करना है बाइंड लगाना है। अभी कहीं नहीं लगाना पड़ता, लैंग्वेज इवॉल्व हो गई है, फ्रेमवर्क लाइब्रेरीज भी इवॉल्व हो गई है, बट काम में आता है। तो एक्चुअली में ये है क्या चीज़, देखिए अभी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे Call को, कि Call एक्चुअली में ऐसा यूज़ केस क्या आया कि Call को यूज़ करना पड़ा, ये कीवर्ड काम क्या करता है हमारे पास। तो इसके लिए एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा, मैंने आपको, आपको याद होता है स्टार्टिंग में समझाया था कि हमारे पास होता है क्या, एक Call स्टैक, याद है? भूल गए? <laughs> अरे फिर से भूल गए। एक Call स्टैक होता है जहाँ पे सब कुछ एग्जीक्यूट होता है, वहाँ पे हमारे पास एक ग्लोबल एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट होता है जो तो हमेशा रहता है। फिर एक फंक्शन आया तो उसका कॉन्टेक्स्ट आ जाता है, फिर एक और फंक्शन आया तो उसका कॉन्टेक्स्ट ऊपर आ जाता है, जैसे फंक्शन हटा तो उसका कॉन्टेक्स्ट वहाँ से हट जाता है। तो जब भी वो फंक्शन, एक नया फंक्शन ऊपर आता है, वो अपने साथ वापस से पूरा अपना एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट लेके आता है। याद है बताया था, मेमोरी लेके आता है, Call स्टैक लेके आता है, तो वो हमेशा ही होगा। और उसके अंदर क्या है कि कुछ डिफ़ॉल्ट प्रॉपर्टी, जैसे ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट में देखते हो ना कि आपके पास ब्राउजर एपीआईज रिक्वेस्ट हो जाती है, वो सब हो जाता है, तो काफ़ी और चीज़ें भी होती है हर फंक्शनल एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट के अंदर भी। अब एक चीज़ अभी हमने लास्ट वीडियो में जस्ट डिस्कस करी कि दिस नाम का भी कीवर्ड होता है जो आपको बताता है current execution context. But by default क्या होता है, आ, अगर आप फंक्शन के अंदर वापस से फंक्शन आते हैं, चलिए इसका हम आ, थोड़ा सा एडवांटेज लेते हैं, थोड़े से आ, आपको मैं Code के थ्रू बताता हूँ कि एक्चुअली में कैसे क्या हो रहा है। Code भी नहीं, डायग्राम्स के थ्रू बताता हूँ, ठीक है। तो एक्सकैली ड्रॉ पे आ जाते हैं वापस से, यहाँ एक और डायग्राम हम बना लेते हैं। तो ठीक है, आ, हमारे पास ये है एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट, ठीक है जी, एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट है, कोई बड़ी बात नहीं है। इसके अंदर टॉप सबसे जो बॉटम में आता है ये तो आता है हमारा ग्लोबल एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट, ठीक है जी। तो इसको तो हम लिख लेते हैं global execution context, global EC है हमारे पास ये, ठीक है। अब आपके पास क्या हुआ, इसके बाद एक और फंक्शन आया, ठीक है जी, फंक्शन आया तो उसका एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट ये रखा।
अब एक और फ़ंक्शन आया था उसका एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट मैंने यहाँ रखा। अच्छा, ऐसा सिनेरियो भी तो हो सकता है कि सपोज करिए यहाँ पे मैंने लिखा टेक्स्ट और एक लिखा फंक्शन, ये लीजिए जो भी इस फंक्शन का नाम है, और ये लीजिए। अब ऐसा भी तो हो सकता है उस फंक्शन के अंदर आप एक और कोई फंक्शन कॉल कर रहे हो, जैसे सपोज करिए call मी लॉग, वैसे कॉन्सोल लॉग लॉग हम कर ही रहे हैं वहाँ पे सब जगह, तो call मी। अब ऐसा केस भी तो हो सकता है कि आपके पास एक फंक्शन और उसके अंदर भी एक कॉन्टेक्स्ट कॉल हो रहा है। अब ये सपोज करिए कि आपके पास ये फंक्शन कॉल होना था, ठीक है जी, तो इसका एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट आएगा, ये लीजिए आ गया। अब ये फंक्शन इंटरनली इस call मी को भी कॉल कर रहा है, तो इसका भी तो एक कॉन्टेक्स्ट आएगा, तो सपोज करिए इसका भी यहाँ पे कॉल आ गया, ये जी, ये लीजिए इसका एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट। पर प्रॉब्लम क्या होती है, अब इसको कौन बताएगा कि दिस, ये जो this keyword है ये किसको रेफर करेगा। हाँ जी, ये एक javascript के अंदर एक काफ़ी पुरानी प्रॉब्लम है, आजकल तो काफ़ी सॉल्व हो गई है। आपको जो एरो फंक्शंस वगैरह है वहाँ पे भी यही सेम एक्चुअली में मिलता है करने को। इस वाले को जिसका नाम है एक्चुअली में, ये हमारा किसका है, ये call मी का एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट है। इसको कौन बताएगा दिस किसको रेफर करना है, क्योंकि इसके लिए तो सबसे आउटर लेयर है क्या, ये फंक्शन ही है, पर फंक्शन को रेफर कर नहीं रहा। तो ऐसे केस में, ऐसी सिचुएशन में एक्चुअली में दिस जो है, जो आपका this keyword है वो रेफर करता है ग्लोबल एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट को। अब ग्लोबल एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट का प्रॉब्लम पता क्या है? ग्लोबल एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट का प्रॉब्लम ये है कि जब आपके पास विंडो ऑब्जेक्ट का एक्सेस होता है तब तो वो विंडो एक्सेस ऑब्जेक्ट को एक्सेस करता है, तो यहाँ पे आपके पास दिस जो होता है वो एक्चुअली में रेफर करता है विंडो ऑब्जेक्ट को। लेकिन जब आपके पास नोड वाला एनवायरनमेंट है वहाँ पे विंडो का एक्सेस है नहीं, तो वहाँ पे आपके पास एम्प्टी ऑब्जेक्ट आता है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, इंटरव्यूज वगैरह में पूछा जाता है। ये बड़ा ही ट्रिकी सिनेरियो, इस सिनेरियो को हम क्रिएट करेंगे और देखेंगे कि एक्चुअली में प्रॉब्लम होती कहाँ पे है। बट हाँ, जिनको ये नॉलेज है ना, क्योंकि देखिए react आज है, react में ये प्रॉब्लम अब हटा दी गई है, एक्चुअली में ओवरलैप एब्स्ट्रैक्शन कर दिया गया है, पर प्रॉब्लम है आज भी, ये प्रॉब्लम है, ये रियल केस सिनेरियो है। तो चलिए कॉल का मैं आपको एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल देता हूँ कि ऐसा होगा कब। तो चलिए एक नई फाइल बना लेते हैं, क्योंकि Code से ज़्यादा जल्दी समझ में आता है चीज़ों को, मुझे ऐसा लगता है। तो call डॉट जे एस हम इसको नाम देते हैं। अब सपोज करिए आपने एक फंक्शन बनाया, ये फंक्शन क्या करता है, सेट यूज़र नेम। ठीक है, आप एक एप्लीकेशन बना रहे हैं, Discord बना रहे हैं, सपोज कर लीजिए। Discord में यूज़र नेम सेट करने के लिए कुछ रूल्स भी आप चेक करते हो, डेटाबेस से भी कॉल लेके आते हो कि किसी और ने कुछ ले तो नहीं रखा है ऐसा यूज़र नेम, तो ये सब देते हो। ठीक है जी, तो हमने यूज़र नेम यहाँ से एक्सेप्ट कर लिया यूज़र से, और this dot user name के अंदर हमने यूज़र नेम ऐड कर दिया है। तो जब भी आप इसको बोलोगे कि यूज़र नेम को सेट करना है तो ये कर देगा। इसके ऊपर यहाँ पे ये कर रहा है अपनी कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन, तो ये लीजिए कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन भी कॉल कर दी, कॉम्प्लेक्स डीबी कॉल्स भी कर दिए, सपोज करिए कर दिए। अच्छा ठीक है, अब आपके पास एक और फंक्शन है, वो फंक्शन क्या करता है, वो करता है क्रिएट यूज़र। ठीक है जी, यूज़र बनाता है। अब यूज़र से बनाते टाइम हमने क्या क्या लिया, यूज़र नेम लिया, एक ईमेल लिया और एक लिया हमने पासवर्ड। ठीक है जी, बड़ा ही कॉमन सा सिनेरियो लिया है हमने, इसलिए तो कह रहा हूँ प्रैक्टिकल है, प्रैक्टिकल सीरीज है पूरी की पूरी। तो अब क्या करते हैं कि ठीक है जी, हमने कहा this dot email जो है उसको सेट कर दो ईमेल से। ठीक है जी, कर देते हैं, कोई दिक्कत है ही नहीं इसमें, ये तो आपने हज़ार बार कर रखा है। This dot password को भी आप सेट कर दो पासवर्ड से, ये लीजिए, ये भी कर देते हैं पासवर्ड से। लेकिन ये जो यूज़र नेम है ना, इसको डायरेक्टली मत करो, एक काम करो, ये मेथड कॉल कराओ जो भी आपका है सेट यूज़र नेम वाला, ठीक है जी, करा लिया, और इसको पास ऑन कर दो यूज़र नेम, और ये सेट करके देगा आपको यूज़र नेम को, ठीक है जी, मान लिया ये करके देगा। अच्छा, ये अगर करके देगा तो एक्चुअली में यहाँ पे यूज़र नेम का एक्सेस होना चाहिए। अब ये मेथड कॉल हो रहा है, इसके अंदर ही कॉल हो रहा है, तो टेक्निकली तो हमने ये देखा था ना कि अगर उसके अंदर कॉल हो रहा है तो आपके पास उसका एक्सेस होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जितने भी वेरिएबल आप डिक्लेयर करते हो उनका एक्सेस आपके पास होता है। इंटरनली कोई भी अगर और चीज़ भी डिक्लेयर करते हैं फंक्शन के अंदर और, तो वो भी एक्सेस होता है। तो इस फंक्शन को अगर यहाँ कॉल कर लिया है तो कई लोगों को लगेगा कि उसका जो एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट है वो इसके अंदर आ जाएगा। हाँ, यहाँ बड़ी इंटरेस्टिंग सी कहानी है। तो एक्चुअली में कहानी आपको तब समझ में आएगी जब आप क्या करोगे, कॉन्स्ट लोगे। सपोज करो एक नया यूज़र बना रहे Discord पे चाय, और आपने सारे प्रोटोकॉल्स फॉलो करें कि भाई न्यू कीवर्ड भी लगा रहा हूँ मैं फंक्शन के अंदर ताकि एक मुझे सारा एक्सेस भी मिल जाए, ठीक है। ये सब आप काम कर रहे हो, बड़ी अच्छी बात है, क्योंकि अब आपको आता है, वो सारे डिस्कशन हम कर चुके हैं। ले लो भाई यूज़र नेम सारा, चाय ले लिया यूज़र नेम, ठीक है। ईमेल भी ले लो, तो चाय ये लीजिए, chai at the rate chai Facebook में जॉब करते हैं आजकल, तो फैंग जॉब वैसे ही पॉपुलर है, बटी रही है जैसे सब जगह, ठीक है। तो वन टू थ्री, और कौन सा लॉक कराना चाहता हूँ, चाय का, ठीक है जी। ये हो गया हमारे पास चाय, ठीक है जी। अब इसको रन कराते हैं। यहाँ पे आती है प्रॉब्लम कि एक्चुअली में क्या क्या हो रहा है। तो नोड के अंदर हमारे पास टेंथ है और इसके अंदर ये कॉल को एग्जीक्यूट करा दो, ठीक है जी। ईमेल और पासवर्ड तो आ गए जैसे एक्सपेक्टेड थे, पर उस प्रॉपर्टी का क्या करें जो इस मेथड ने सेट करी है, और सेट भी करी है कि नहीं करी है, क्या गारंटी है इसकी? क्योंकि यहाँ पे तो हमारे पास वो आया ही नहीं है, चाय दिया तो था, पर जब लॉग करा रहा हूँ तो उसका यूज़र नेम तो सेट हुआ ही नहीं, ईमेल और पासवर्ड ही हो रहा है। देखिए ईमेल और पासवर्ड हो रहा है, इसके अलावा तो कुछ हो ही नहीं रहा इस ऑब्जेक्ट के अंदर। हम्म, प्रॉब्लम वाली बात है। तो एक्चुअली में कॉल हो भी रहा है क्या? हम्म, पहली बात तो ये, और हो रहा है तो मैंने बोला दिस डॉट यूज़र नेम, तो ये तो यहाँ इस फंक्शन में सेट हो रहा है, मुझे तो यहाँ सेट करना था, ये मुझे एक्चुअली में लिखना तो यहाँ था ना, this dot user name equals to user name. तो ये वाला जो काम है यही तो मैंने आउटसोर्स कर दिया है कि ये वाला काम यूएस में जाके होगा, ये यहाँ पे यूएस है, यहाँ जाके हो रहा है ये काम। तो कैसे ये काम किया जाए? अच्छा, प्रॉब्लम तो आ गई, तो ये मेथड कॉल तो हो ही नहीं रहा है, क्योंकि अगर हो गया होता तो यहाँ पे दिस डॉट यूज़र नेम का एक्सेस भी मिलता, और दिस डॉट यूज़र नेम से मतलब है कि यहाँ पे पूरा एक ऑब्जेक्ट मिलता जिसके अंदर यूज़र नेम, ईमेल, पासवर्ड तीनों आते। हाँ जी, बात तो सही है, होता। तो एक्चुअली में कॉल हो ही नहीं रहा है। हाँ जी, ये एक्चुअली में कॉल हो ही नहीं रहा है। अच्छा है, ठीक है। अब इसको कॉल अगर आपको इस तरह से कराना है फंक्शन के अंदर से, तब एक्चुअली में ये जो कॉल है आपने उसका रेफरेंस दिया है, सिर्फ उसको कॉल नहीं करा। हाँ, मैं मानता हूँ कि ये थोड़ा सा डिसीविंग है कि ये पेरेंथीसिस से आपको लग रहा होगा कि नहीं कॉल तो हुआ है, बट टेक्निकली इंटरनली javascript में उसका सिर्फ रेफरेंस गया है, कॉल नहीं हुआ। तो इसलिए javascript में आपको कुछ मेथड्स मिलते हैं जिनसे आप एक्सप्लिसिटली जाके उन मेथड्स को कॉल कर सकते हैं, जिनमें से एक है डॉट कॉल।
अब ये call मेथड क्या करता है? Call method of an object substitutes another object for the current object. ये सब छोड़ो क्या है, ये सब की कहानी मैं आपको समझा दूंगा क्या है, बड़ा कॉम्प्लेक्स लिख रखा है। बट एक्चुअली में call लिखने के बाद यहाँ पे वो एक्चुअली में call हो रहा है, टेक्निकली call हो रहा है। वैसे तो आप चाहो तो यहाँ पे कॉन्सोल लॉग भी लगा लेते हैं ताकि थोड़ा सा आपको आइडिया मिल जाए कि एक्चुअली में चीज़ें हो भी रही है कि नहीं हो रही। तो इसको हम लिख देते हैं कॉल्ड, ठीक है जी। अब इसको हटाते हैं। अब आप देखेंगे एक्चुअली में call तो हो रहा है बट कोई काम का call नहीं हो रहा है वो एक्चुअली में। चलिए इसको भी करके देखते हैं तो कि थोड़ी सी और जितनी क्लैरिटी आए उतना ही अच्छा है। देखिए call तो हो रहा है, ठीक है जी, बोल दिया call हो रहा है, लेकिन अभी तो आपने कहा कि ये call नहीं हो रहा है। देखिए call तो हो रहा है, उसका एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट भी है, लेकिन प्रॉब्लम क्या आ रही है? प्रॉब्लम ये आ रही है कि जैसे ये हुआ, call हुआ, ठीक है, रन हो गया। अब उसने कहा ठीक है जी रन हो गया तो इसको हटाना है, तो ये हटाया और इसका जो एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट है ये भी हटा दिया, तो उसके अंदर जितने भी वेरिएबल्स डिक्लेयर हुए थे वो गायब। अब ठीक है वो गायब हो गए, तो यहाँ तक तो कभी पहुंचे ही नहीं ना, ये तो हमारा आउटर फंक्शन था तो यहाँ पे कभी पहुंचे ही नहीं है। हाँ जी, तो एग्जीक्यूट होके ऐसे कैसे गायब थोड़ी ना कर देना, उसका रेफरेंस होल्ड करके रखना है। तो रेफरेंस होल्ड करने के लिए एक्चुअली में जो मेथड आता है वो आता है डॉट call, और भी है डॉट बाइंड भी है, और भी है मेथड्स, लेकिन इस सिनेरियो में, इस सिचुएशन में क्योंकि मुझे सिर्फ उसका रेफरेंस होल्ड करके रखना है इसलिए मैं डॉट call यूज कर रहा हूँ। अब क्या है कि सिर्फ रन ही कराना था, वो प्रॉब्लम तो मैंने देख लिया, वो तो है ही नहीं। हाँ ठीक है, ये भी मान लिया आपकी बात, लेकिन वो जो रेफरेंस होल्ड करा के रखना है ना कि उसके अंदर जो भी वेरिएबल डिक्लेयर हो रहे हैं या जो भी फंक्शन call हो रहे हैं या एग्जीक्यूशन हो रहा है उससे जो वैल्यू रिटर्न मिल रही है वो भी तो चाहिए ना मुझे। ऐसे थोड़ा ना कि एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट हट गया तो बस बात खत्म, ऐसे थोड़ा ना होता है। तो आपको एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट वहाँ देना पड़ेगा। अब सिर्फ आपने अगर डॉट call लिखा है वहाँ पे तो भी काम नहीं होगा, एक्चुअली में call होगा वो, लेकिन एक्चुअली में आपको ऑब्जेक्ट में कोई चेंज नहीं मिलेगा, क्योंकि अब हमें पता लग गई है मेन प्रॉब्लम कि call हो रहा है लेकिन उसके अंदर जो भी वेरिएबल्स हो रहे हैं, यूजर नेम वगैरह, वो सब हटते ही गायब हो जा रहे हैं। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसको एक रेफरेंस देना पड़ेगा कि यार ये जो आप सेट कर रहे हो ना जितना भी, ये आप खुद के दिस में मत करो, क्योंकि मुझे पता है हर फंक्शन का अपने आप में एक दिस होता है, उस दिस के अंदर और भी वैल्यूज ऐड करी जा सकती है, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि यार ये जो आपका दिस है ना ये एक्चुअली में गायब हो जाएगा, तो इसको यूज़ मत करो, मैं आपको अपना दिस देता हूँ रेफरेंस। दिस क्या है, ग्लोबल एक ऑब्जेक्ट ही तो है, और है क्या, कभी ब्राउजर में विंडोज हो जाता है, नोड जेएस में ये, तो उसको मैं अपना दिस दे देता हूँ यहाँ पे। तो एक काम करो, ये दिस ले लो आप। हाँ जी, ये दिस क्या होता है, जब भी आप call यूज़ करते हो तो फर्स्ट पैरामीटर आप दिस ऑप्शनली चाहो तो पास कर सकते हो। जैसे ही अब मैंने उसको दिस दिया है तो क्या कहेगा, ठीक है बाकी सिंटैक्स सेम रहेगा, लेकिन मैं मेरा दिस यूज़ नहीं करूंगा, मैं आपका वाला दिस यूज़ करूंगा। और दिस से क्या है, करंट कॉन्टेक्स्ट मिल रहा है। वो कॉन्टेक्स्ट जैसे ही आपको मिला यहाँ पे तो उसने क्या कहा कि ठीक है अब मैं गायब हो जाऊं तो हो जाऊं, बट एक तरह से बोल गया कि मेरे सामान अब आपके हुए, तो मैं तो चला इस दुनिया से, मेरे सामान आप रख लो। ठीक है जी, तो चलिए अब देखते हैं कि काम हुआ कि नहीं हुआ। तो अब इसको वापस से रन करा के देखते हैं। अब रन कराया तो देखिए यूजर नेम सेट हो गया है। तो ये जो दिस की कहानी है ना कॉन्टेक्स्ट पास करने की, ये बहुत होती है एक्चुअली। में बाइंड की तो और भी ज़्यादा कहानी होती थी react के अंदर, कभी वो भी सुनाएंगे आपको फुर्सत के अंदर।
बट अभी आपको समझ में आ गया है कि एक्चुअली में कॉल हमारा जो मेथड है, कभी भी आप आपसे कोई इंटरव्यू में पूछे कि कॉल हो क्या रहा है, तो अब आप सिर्फ ये नहीं बोलोगे रटा रटा स्टेप कि दिस ये कॉल जो है हमारा करंट एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट किसी और फंक्शन को पास कर देता है। टेक्निकली सही हो, लेकिन जब पूरा इतना एग्जाम्पल दोगे, अच्छे से समझाओगे, तो कौन सा इंटरव्यू नहीं निकलने वाला सर आपका। इंटरव्यू तो सारे ही निकलेंगे और यहीं से निकलवाएंगे, चिंता मत कीजिए। तो चलिए एक छोटा सा वीडियो है, बारह मिनट का ही है, बारह तेरह मिनट का, तो आपको समझ में आ गया है। समझ में आ गया है तो क्या करना है, अरे सब्सक्राइब तो मतलब क्या ही बात करें हर बार, अब आप कर ही नहीं रहे हैं तो चलिए छोड़िए, क्या ही बात करें आपसे इस बारे में। और चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।